विश्व के कल्याण के लिए साधु और संतों के द्वारा अक्सर योग और तपस्या किया जाता रहा है, चाहे वो किसी भी युग की बात ही रही हो। विश्व शांति के लिए साधु संतों ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका हमेशा ही निभाई है। वर्तमान समय में देश में और विश्व में उत्पन्न हालातों को देखते हुए विश्व कल्याण के लिए 9 दिवसीय पंच अग्नि साधना कार्यक्रम रखा गया है। ये साधना 25 मई 2022 से जून 2022 तक ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष तिथि दसवीं तक के लिए आयोजित की गई है। ये कार्यक्रम देवस्थान लक्ष्मण बाग के सामने खुले मैदान में किया जा रहा है। उक्त साधना दोपहर 12 बजे से 3 बजे तक प्रतिदिन की जा रही है, जहां काफी संख्या में भक्त भी पहुंच रहे हैं। इस कार्यक्रम का आयोजन समस्त अधिवक्ता जिला रीवा के द्वारा किया गया है। आइए आपको सुनाते हैं तपस्या कर रहे संत ने क्या कहा।
ये वजह कुछ नहीं, वजह मानव कल्याण है। विश्व कल्याण के लिए हम बैठे हुए पंचाग्नि में। ईश्वर से डायरेक्ट कनेक्शन, ये समझिए, परमार्थ जन कल्याण हेतु हम विश्व कल्याण के लिए पंचाग्नि साधना में बैठे हुए हैं।
किस तरह का कल्याण चाहते हैं विश्व के?
विश्व में हर प्रकार का शांति हो, महामारी कोरोना जैसे रोग उत्पन्न न हो, जिससे हमारे देशवासियों के समस्त विश्व में जीव जंतु सबका रक्षा हो।
ये किसने बताया कि आप ये करिए तो कल्याण हो जाएगा?
ये हमारे गुरु के मार्गदर्शन से होता है।
कौन से गुरु हैं आपके?
हमारे गुरु हैं श्री धर्मराज शर्मा जी, यूपी से। हम यह सब प्रेरणा मिलती है, उनके आदेश से हम बैठते हैं।
कितने बजे से कितने बजे तक?
ये 12 से 3,
पिछले कितने दिनों से आप यहाँ बैठे हैं?
हम यहाँ 25 तारीख से हैं, 2 तारीख को समापन है।
आप जब बैठते हैं तो ईश्वर से भी आपकी बातचीत होती है कुछ?
ईश्वर से भी ये तो गोपनीय चीज़ें रहती हैं, सिर्फ अपना प्रार्थना है ये मान के चलिए, कुछ चीज़ें बताई नहीं जाती हैं। एक पंचाग्नि आपकी होती है माघ माह में, जो 108 घड़ा भर के ठंड में रखा जाता है, इसका वो पार्ट है। और फिर 3 बजे रात से 5 बजे तक उस पर 108 घड़े से स्नान किया जाता है।
ऊपर करना है।
वो वर्षा ठंड का पंचाग्नि कहलाती है, इसी का पार्ट है।
बड़े बड़े अधिकारी कर्मचारी भी आपसे मिलने आते हैं।
शुक्ला, एडवोकेट।
क्या करते हैं आप? कब से आप यहाँ पे आ रहे हैं?
मैं आज फर्स्ट डे है, 1 बजे से आया हूँ।
यहाँ कोई वकील साहब हैं, तपस्या कर रहे हैं, क्या वजह?
ये हो गया अपने संघ में इन्होंने बताया, चर्चा किए थे 25 तारीख के पहले कि 25 से हमको जो है जन कल्याण अर्थ हेतु तपा भूमि लक्ष्मण बाग में तपस्या करनी है। और हम लोग जो है तो बीच बीच में आते, सभी अधिवक्ता बीच बीच में आते जाते रहते हैं और यही इनका तपोभूमि में चल रहा तपस्या।
कब तक इनकी तपस्या चलेगी?
इनकी तपस्या 2 तारीख तक चलेगी, सुबह दोपहर 12 बजे से और 3 बजे तक इनकी रहती है रेगुलर।
बड़े बड़े अधिकारी भी बाबा मिलने आ रहे हैं वकील साहब।
हाँ, सब आ रहे हैं, जितने भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, जिला अधिवक्ता संघ के मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ।
अंगारों में बैठ के कर रहे हैं, कोई समस्या इसमें तो कोई तकलीफ होती?
अगर कोई तकलीफ होती है तो अब ईश्वर के उसमें है, शरण में, तो अब हमें तो नहीं लगता। तपस्या तो बड़े बड़े तपी लोग करते हैं, तो आज तक तो ऐसा नहीं हुआ।
इस भीषण गर्मी में आपकी।